नमस्कार दोस्तों, मैं रवि गोल स्वागत करता हूं आप सभी का udaan ias academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, हमारे द्वारा CGPSC MENTORSHIP PROGRAM को लेकर एक सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें अलग-अलग विषय के फैकल्टीज आपके सामने आकर आपको उस विषय की संपूर्ण जानकारी प्रदान कर रहे हैं। सीजीपीएससी में कितना वेटेज है उस विषय का, किस प्रकार से आपको उस विषय की तैयारी करनी है, किन बुक्स को फॉलो करना है, कितना पढ़ना है, इन सारी बातों को आपके सामने हमारे फैकल्टीज आके रख रहे हैं। उसी क्रम में आज मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं मैथ्स और रीजनिंग के विषय पर चर्चा करने के लिए। तो देखेंगे सीजीपीएससी का जो स्टेट सर्विस एग्जाम होता है, इसके प्रारंभिक परीक्षा में मैथ्स और रीजनिंग का वेटेज कितना है, मुख्य परीक्षा में किस प्रकार से आपको मैथ्स और रीजनिंग की तैयारी करनी है, तो सारी बातों पर आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे CGPSC स्टेट सर्विस एग्जाम के प्रारंभिक परीक्षा की। तो सीजीपीएससी का जो स्टेट सर्विस एग्जाम होता है उसके प्रारंभिक परीक्षा प्री के एग्जाम की बात करेंगे। तो CGPSC स्टेट सर्विस एग्जाम, इसकी प्रारंभिक परीक्षा, इसका जो प्री का एग्जाम होगा, इसमें किस प्रकार से मैथ्स और रीजनिंग आपको पढ़ना है, कितना पूछा जाता है, पिछले दो तीन वर्षों में क्या बदलाव देखने को मिला है, बात करते हैं। तो सीजीपीएससी प्री का एग्जाम, इसके बारे में आपको बेसिक स्ट्रक्चर पता होगा। बेसिक स्ट्रक्चर बोलने का मतलब दो पेपर होने हैं। पहला जो पेपर होगा वो जीएस का होगा। जीएस मतलब जनरल स्टडीज, मतलब सामान्य अध्ययन का, जिसमें कुल 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न होगा दो अंक का, मतलब 200 नंबर का पहला पेपर होगा। 200 नंबर का पहला पेपर होगा, जहां पे मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं जनरल के लिए 66 हैं और ओबीसी, एससी और एसटी के लिए 46 हैं। मतलब आपको 66 तो कंपलसरी लाना ही है, 66 तो कंपलसरी है लाना जनरल के लिए। जितना ज्यादा लाएंगे चांसेस उतना ज्यादा है प्री में पास होने का, लेकिन मिनिमम 66 तो होना ही चाहिए। ओबीसी, एससी और एसटी का मिनिमम 46 होना चाहिए। मतलब 200 अंकों में 66 अंक कहने का मतलब 33%, 200 अंकों में 46 अंक कहने का मतलब 23%। मैं बात करूंगा मैथ्स और रीजनिंग की, इसीलिए सीधे मैं आऊंगा कहां पे, पेपर नंबर सेकंड में। पेपर जो सेकंड होगा आपका सीजीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा में, इस पे चर्चा करेंगे। Paper number two, paper number two जो है ये है C-SAT का पेपर। C-SAT का मतलब क्या होता है, तो C-SAT का मतलब होता है सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट। इसको एप्टीट्यूड टेस्ट का पेपर भी बोल देते हैं, इसको एप्टीट्यूड टेस्ट का पेपर भी बोलते हैं। एप्टीट्यूड टेस्ट का मतलब होता है योग्यता परीक्षण, योग्यता परीक्षण।
योग्यता परीक्षण बोलते हैं इसको। एप्टीट्यूड टेस्ट मतलब योग्यता परीक्षण। अब एप्टीट्यूड टेस्ट होता क्या है? ये एप्टीट्यूड आपने बहुत नाम सुना है कि एप्टीट्यूड टेस्ट का पेपर है, तो ये एप्टीट्यूड टेस्ट होता क्या है? तो एक सिंपल सी बात है, आप जिस पद के लिए एग्जाम में बैठने वाले हैं, जिस पद के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, आप उस पद के लिए सूटेबल हैं या नहीं हैं, इसको चेक करने का सबसे अच्छा तरीका होता है आपका एप्टीट्यूड टेस्ट, योग्यता परीक्षण लिया जाए। इसीलिए आप देखेंगे लगभग सारे एग्जाम्स में, चाहे वो यूपीएससी का एग्जाम हो, चाहे वो किसी भी स्टेट पीएससी का एग्जाम हो, व्यापम के जितने भी एग्जाम्स हैं, बैंकिंग का है, एसएससी का है, रेलवे का है, सभी में आपको एप्टीट्यूड टेस्ट दिखाई देगा। तो जिस पद के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम में बैठ रहे हैं, उस पद के लिए आप सूटेबल हैं या नहीं हैं, इसको चेक करने का सबसे अच्छा तरीका होता है एप्टीट्यूड टेस्ट आपका ले लिया जाए। तो उसी प्रकार सीजीपीएससी में भी अगर आप देखेंगे तो प्रारंभिक परीक्षा का पेपर सेकंड जो है, यह है C-SAT का paper, civil services aptitude test. आप देखेंगे तो एमबीए के लिए जो कैट का एग्जाम होता है वहां पे भी है एप्टीट्यूड टेस्ट। आप गेट का एग्जाम देंगे वहां पे भी मिलेगा आपको एप्टीट्यूड टेस्ट। सारे एग्जाम्स में कहीं ना कहीं आपको एप्टीट्यूड टेस्ट मिलेगा। तो सीजीपीएससी के प्रारंभिक परीक्षा के पेपर सेकंड में भी आपको देखने को मिलेगा एप्टीट्यूड टेस्ट। तो पहले मैं इसके स्ट्रक्चर पे बात करता हूं कि पेपर सेकंड का स्ट्रक्चर क्या है। तो पेपर सेकंड का स्ट्रक्चर क्या है? तो पेपर सेकंड में भी 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, जैसा कि आप पेपर फर्स्ट में देख पा रहे थे 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। उसी प्रकार पेपर सेकंड में भी 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न होगा 2 अंक का, मतलब कुल 200 नंबर का ये पेपर होगा, कुल 200 नंबर का, 200 नंबर का ये पेपर होगा। समय होगा 2 घंटे का, समय 2 घंटे का होगा आपके पास। 3 बजे से लेके 5 बजे तक ये पेपर चलता है। दोपहर में 3 बजे से लेके 5 बजे तक ये पेपर चलता है। प्री का एग्जाम जो है ये फरवरी के जनरली सेकेंड वीक में ही होता है, फरवरी के सेकेंड वीक में, या फिर आप बोल सकते हैं फरवरी में जो सेकेंड या थर्ड संडे आता है उसी में जनरली अभी तक ऐसा देखा गया है पिछले 5-6 वर्षों में कि फरवरी का जो जनरली सेकेंड संडे आता है, सेकेंड वीक जो आएगा, वहां पे आपको प्रीलिम्स का एग्जाम देना होता है। 100 प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रत्येक प्रश्न 2 अंक का, मतलब 200 नंबर का पेपर होगा। समय होगा 2 घंटे का, 3 बजे से 5 बजे तक ये पेपर चलता है। पहला पेपर होता है 10 बजे से 12 बजे तक, उसके बाद 3 घंटे का ब्रेक होता है। 3 घंटे के बाद आपका 3 बजे से 5 बजे तक सेकंड पेपर होगा, जो कि C-SAT का पेपर है। अब यहां पे ध्यान देंगे, सही उत्तर अगर आप टिक करते हैं, सही उत्तर अगर आप टिक करते हैं तो आपको दो नंबर मिलेगा, क्योंकि प्रत्येक प्रश्न का दो अंक निर्धारित किया गया है। अगर आप गलत उत्तर टिक करते हैं तो आपका 0.66 नंबर हो जाएगा minus. One by three minus marking है तो सही के लिए जितना मिलेगा उसका एक बटा तीन, तो 0.66 नंबर आपका माइनस हो जाएगा, 0.66 नंबर। अब कुछ बातों को और समझिए। ये तो आपने समझा कि सही उत्तर के लिए आपको दो नंबर मिलेगा और गलत के लिए आपका 0.66 हो जाएगा माइनस। अगर आप उत्तर टिक नहीं करते हैं तो आपको ना नंबर मिलेगा ना ही आपका नंबर कटेगा। ऑब्जेक्टिव पैटर्न में मतलब एमसीक्यूज टाइप से वस्तुनिष्ठ प्रकार से ये प्रश्न पत्र आएगा आपके सामने, चाहे वो प्रश्न पत्र वन हो, प्रश्न पत्र टू हो, दोनों ही प्रश्न पत्र जो हैं जीएस का भी और C-SAT का भी, ये वस्तुनिष्ठ प्रकार का होगा, एमसीक्यूज टाइप का होगा। कहने का मतलब एक प्रश्न अगर है तो उसके नीचे चार ऑप्शंस दिए होंगे, चारों में से कोई एक ऑप्शन आपको टिक करना होगा। चार ऑप्शन रहेंगे, ध्यान रखिएगा। ये जो चार ऑप्शन वाला काम है ये 2018 पीएससी प्री से लागू है, 2018 पीएससी प्री से। 2017 पीएससी तक पाँच ऑप्शन आते थे, पाँच ऑप्शन। दिक्कत थी 2017 पीएससी प्री तक अगर बात करूँ मैं, 2017 पीएससी प्री तक, तो 2017 पीएससी प्री तक आपको एक प्रश्न के साथ में पाँच ऑप्शन दिए होते थे। पांचवां जो ऑप्शन होता था, पांचवां ऑप्शन होता था इनमें से कोई नहीं, पांचवां जो ऑप्शन होता था इनमें से कोई नहीं, और बड़ा खतरनाक ऑप्शन था ये। खतरनाक कैसे था? तो वो जीएस का विषय हो चाहे वो C-SAT का हो, ये ऑप्शन बड़ा खतरनाक था। कैसे खतरनाक था? जैसे मैं मैथ्स के संदर्भ में बात करूँ तो किसी प्रश्न का उत्तर आपने निकाला मान लीजिए तीन, किसी प्रश्न का उत्तर आपने तीन निकाला, ऑप्शन में आपको दिया गया है दो, चार, छह, एक और इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। अब आपने पहली बार ये एग्जाम दिया, पहली बार एग्जाम में बैठे हैं, आपका उत्तर आया है तीन, ऑप्शन में दो, चार, छह, एक और इनमें से कोई नहीं है। अगर आप फ्रेशर हैं, मतलब पहली बार एग्जाम में बैठ रहे हैं, तो ऑप्शन ई को टिक करने में डरेंगे। आप वापस से प्रश्न में जाएँगे, फिर से पढ़ेंगे, फिर से कैलकुलेशन को चेक करेंगे, फिर से तीन आया, तब ऑप्शन ई टिक करेंगे आप। तो इससे हो क्या रहा है, समय व्यर्थ हो रहा है, समय खर्च हो रहा है। आप दो तीन साल अगर बैठ चुके हैं एग्जाम में ऑलरेडी, तो आपको ऑप्शन ई को टिक करने का आदत हो गया है, तो ऑप्शन ई को टिक कर देंगे। लेकिन पहली बार बैठे हैं तो ऑप्शन ई टिक नहीं हो पाता है जल्दी से, तो वहाँ पर समस्या है, आप फालतू का समय इसी में दे रहे हैं। तो ये ऑप्शन ई बड़ा खतरनाक था। जो पहली बार एग्जाम में बैठते थे ऑप्शन ई को टिक करने में डरते थे, तो वो दोबारा क्रॉस चेक करते थे, तब जाके ऑप्शन ई को टिक करते थे वो। तो ये बहुत खतरनाक ऑप्शन था। तो 2017 पीएससी प्री तक पाँच ऑप्शंस प्रत्येक प्रश्न के साथ में होते थे, लेकिन 2018 पीएससी प्री से चार ऑप्शन कर दिए गए। अब चार में से कोई एक आपको टिक करना है। 2018 पीएससी प्री, 2018 पीएससी प्री बोलने का मतलब जिसका एग्जाम कब हुआ होगा, 2019 फरवरी में। इस बात को भी समझिए, जैसे इस साल विज्ञापन जारी होगा, नवंबर में जनरली विज्ञापन जारी होता है, तो 2023 पीएससी विज्ञापन जारी होगा नवंबर में, और 2023 पीएससी कब होगा? 2024 में कंप्लीट होगा। इस बात को भी समझेंगे। 2023 पीएससी विज्ञापन इस साल जारी हो रहा है, इसीलिए इसको मैं 2023 पीएससी बोल रहा हूं। लेकिन एग्जाम कंप्लीट कब होगा? 2024 में, फरवरी में होगा प्री, फिर मई जून जुलाई के आसपास होगा आपका मेंस, अक्टूबर के आसपास इंटरव्यू होकर आपका रिजल्ट आएगा। मतलब पूरा पूरा प्रोसेस कब होगा? वो पूरा पूरा प्रोसेस प्री मेंस और इंटरव्यू का होगा 2024 में। तो अगले साल जो एग्जाम में बैठेंगे 2024 में, वो कौन सा देंगे पीएससी? तो CGPSC स्टेट सर्विस एग्जाम 2023 देंगे। तो उसी प्रकार मैं बात कर रहा हूं 2018 पीएससी प्री, कहने का मतलब ये एग्जाम कब हुआ होगा? 2019 फरवरी में हुआ होगा। तब से लेकर आज तक ये चार ऑप्शन ही पूछ रहा है। 2018 पीएससी प्री हो गया, 19 हो गया, 20 हो गया, 21 हो गया और इस साल 22 हुआ। पांच वर्ष हो चुके हैं, चार ही ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। तो 2018 पीएससी प्री में पांच ऑप्शंस थे, उसको हटा के चार कर दिया गया। तो 2018 पीएससी प्री 19, 20, 21, 22, इन पांच वर्षों में जो प्रारंभिक परीक्षा का पेपर आया है उसमें प्रत्येक प्रश्न के साथ में चार ऑप्शन होते हैं। तो थोड़ा सा टेंशन इनमें से कोई नहीं का खत्म हो गया है। तो मैं बता रहा था कि वस्तुनिष्ठ प्रकार का यह पेपर होगा, एक प्रश्न के साथ में चार ऑप्शन रहेंगे, कोई एक ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अब इसके बाद अगली खास बात क्या है? अगली खास बात है, ये जो पेपर है ये क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है। ये जो पेपर है ये क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है। क्वालिफाइंग नेचर का पेपर बोलने का मतलब इसको समझिए, क्वालिफाइंग नेचर का पेपर बोलने का मतलब बहुत कुछ समझना है आपको यहाँ पे। अगर आप फ्रेशर्स हैं तो आपको बहुत कुछ समझने की जरूरत है यहाँ पे। क्वालिफाइंग नेचर बोलने का मतलब आपको इस पेपर को केवल और केवल क्वालिफाई करना है, और क्वालिफाई करने के लिए जो जनरल कैंडिडेट हैं उनको छियासठ अंक लाने होंगे 200 में, कहने का मतलब 33 परसेंट। जो ओबीसी, एससी, एसटी हैं उनको लाने होंगे 46 अंक, कहने का मतलब 23 परसेंट, तेईस परसेंट। अब आप बोलेंगे सर ये बात तो आपने पेपर वन में भी बोली है, तो अलग क्या बात हुई? तो मैं बोल रहा क्वालिफाइंग नेचर का पेपर बोलने का मतलब केवल क्वालिफाई करना है। जो मेरिट लिस्ट बनेगा, जो आपका मेरिट लिस्ट बनने वाला है, ये मेरिट लिस्ट बनेगा किससे? तो ये मेरिट लिस्ट बनेगा पेपर नंबर वन से। मेरिट लिस्ट जो बनेगा पेपर नंबर वन से बनेगा। सेकंड में केवल चेक किया जाएगा कि आपने क्वालिफाई किया है कि नहीं किया है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए छात्र ए है, छात्र ए का पेपर एक में आया है सौ नंबर, पेपर दो में आया है 120 नंबर। अब पेपर सेकंड को केवल चेक किया जाएगा, अच्छा इसने क्वालिफाई कर लिया है तो इसका टोटल नंबर कितना काउंट होगा? सौ, क्योंकि मेरिट बनना है पेपर नंबर वन से।
कोई छात्र बी है, इसका पेपर वन में आया 120, पेपर टू में आया है मान लो 70, तो पेपर टू को केवल चेक किया जाएगा, अच्छा क्वालिफाई कर लिया है तो इसका टोटल नंबर कितना काउंट होगा, 120। कोई छात्र सी है, इसका मान लो पेपर वन में आया है 80 नंबर और पेपर टू में 150 नंबर आया है, तो इसका चेक किया जाएगा, पेपर सेकंड क्वालिफाई कर लिया है, इसका टोटल नंबर कितना काउंट होगा, 80। कोई छात्र डी है, इसका पेपर वन में आया है 150 नंबर और पेपर टू में इसने 60 नंबर लाए हैं। अगर ये जनरल कैंडिडेट है तो प्री से बाहर हो गया क्योंकि इसने पेपर सेकंड को क्वालिफाई नहीं किया है। अगर ये ओबीसी, एससी या एसटी है तो इसका नंबर कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा। ये होता है क्वालिफाइंग नेचर का मतलब। पेपर सेकंड केवल चेक किया जाएगा कि आपने क्वालिफाई किया है कि नहीं किया है। अगर पेपर सेकंड को आपने क्वालिफाई कर लिया है, कहने का मतलब 70 और 120 और 150 तीनों का इंपॉर्टेंस सेम है। पेपर सेकंड में 70, 120, 150 इन तीनों का इंपॉर्टेंस सेम है। 70 वाला, 120 वाला, 150 वाला तीनों ही क्या है, क्वालिफाई है पेपर सेकंड में। तो इनका पेपर वन से बनेगा मेरिट लिस्ट। लेकिन अगर आप पेपर सेकंड को क्वालिफाई ही नहीं कर पा रहे हो तो सीधे सीधे प्री से बाहर हो जाओगे। जनरल के लिए छियासठ चाहिए, ओबीसी, एससी या एसटी के लिए छियालीस। तो अगर ये जनरल होता तो ये बाहर हो जाता, ओबीसी, एससी या एसटी होता तो 60 नंबर मतलब क्वालिफाई है, तो इसका टोटल नंबर कितना काउंट होता है, 150। ये होता है क्वालिफाइंग नेचर का मतलब। ऐसा कब से किया गया है? पेपर सेकंड को क्वालिफाइंग नेचर का कब से किया गया है? 2017 पीएससी प्री से किया गया है। 2017 पीएससी प्री से पेपर नंबर सेकंड को क्वालिफाइंग नेचर का कर दिया गया है। जो आप कट ऑफ के बारे में सुनते हैं, जो आप सुनते आते हैं कि कट ऑफ क्या होता है सर, ये जो कट ऑफ बोलते हैं, कट ऑफ इतना गया इतना गया, तो 2017 पीएससी प्री की अगर मैं बात करूँ, 2017 पीएससी प्री की, तो लगभग कट ऑफ गया था जनरल बॉयज का 82। 2017 पीएससी प्री से ही पेपर नंबर सेकंड को क्वालिफाइंग नेचर का कर दिया गया था। तो 2017 पीएससी प्री में कट ऑफ गया था जनरल बॉयज का 82, 82 मतलब ये 200 में 82 पेपर नंबर वन में। कहने का मतलब अगर आप पेपर सेकंड को क्वालिफाई कर लिए हैं, क्वालिफाई करने के लिए जनरल है तो छियासठ, ओबीसी है तो छियालीस, एससी है तो छियालीस, एसटी है तो छियालीस। अगर पेपर सेकंड को क्वालिफाई कर लिए हैं तो पेपर वन में आपका बयासी या उससे ऊपर है तो आप सीजीपीएससी प्री को निकाल लिए हो, 2017 पीएससी प्री को। जनरल बॉयज का बता रहा हूं, ओबीसी का कम, एससी का उससे कम, एसटी का उससे भी कम। 2018 पीएससी प्री की अगर मैं बात करूँ तो 2018 पीएससी प्री में कट ऑफ लगभग गया था 128 के आसपास। कारण क्या था बताया था अभी, ऑप्शन चार हो गए थे पाँच से, एक कारण यह भी था। दूसरा कारण क्या था, पेपर आसान आ गया था। 2019 पीएससी प्री की बात करूँगा तो कट ऑफ और बढ़ गया था क्योंकि पेपर का लेवल और आसान हुआ था, तो कट ऑफ लगभग 135 के आसपास गया था। दो चार नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, लगभग बता रहा हूँ मैं। 2020 पीएससी प्री में कट ऑफ कम हुआ, यह कट ऑफ लगभग 102 103 के आसपास रहा था।
तो ये सब जो मैं लिख रहा हूं पेपर वन के नंबर हैं, पेपर टू लेकिन आपका क्लियर होना चाहिए। 2021 पीएससी प्री कट ऑफ बहुत कम गया, बहत्तर तिहत्तर नंबर के आसपास में कट ऑफ उतर गया। इस साल जो एग्जाम हुआ है 2022 पीएससी प्री, इस साल जो हुआ है 2023 में हुआ ये एग्जाम, इसका कट ऑफ लगभग बता रहे हैं 90 के आसपास रहा है, पचासी नब्बे के आसपास रहा है। तो ये जो कट ऑफ आप सुनते आ रहे हैं ये पेपर वन में होता है। 2017 पीएससी प्री से पेपर नंबर सेकंड को क्वालिफाइंग नेचर का कर दिया गया था, मतलब केवल क्वालिफाई करना है तो आपका जो कट ऑफ बनेगा वो बनेगा पेपर नंबर वन से, जो मेरिट बनेगा वो बनेगा पेपर नंबर वन से। तो ये मैं जनरल बॉयज का लिखा हूं कट ऑफ, देख पा रहे हैं पिछले तीन साल में कट ऑफ बहुत कम रहा है। इसका एक मेजर कारण क्या रहा है, C-SAT का पेपर बहुत टफ होना, एक कारण यह भी रहा है C-SAT का पेपर। जीएस का तो टफ रहा ही है, एक कारण यह भी रहा है कि C-SAT का पेपर बहुत टफ आ गया था, एक कारण यह भी है C-SAT का पेपर टफ आ गया था, एक कारण यह भी रहा है। तो पेपर टफ रहा है पिछले तीन साल में C-SAT का भी और जीएस का भी, उस पर तो बात करेंगे ही, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा था क्वालिफाइंग नेचर का मतलब क्या होता है। तो ये आप समझ पा रहे हैं जो बातें मैं अभी तक समझाया हूं। एक बार मैं ब्रीफ में वापस से बता देता हूं आपको। पेपर सेकंड जो कि C-SAT का पेपर होगा, सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट, इसको एप्टीट्यूड टेस्ट भी बोलते हैं, योग्यता परीक्षण। 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा, मतलब कुल 200 नंबर का पेपर होगा। समय होगा दो घंटे का, तीन बजे से पांच बजे तक ये पेपर होगा। क्वालिफाई करने के लिए जनरल को चाहिए छियासठ अंक, मतलब तैंतीस परसेंट, ओबीसी एससी एसटी को चाहिए छियालीस अंक, मतलब तेईस परसेंट। क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है, मतलब आप छियासठ लेके आओ या एक सौ छियासठ लेके आओ, दोनों का इंपॉर्टेंस सेम है, दोनों ही क्वालिफाई है। तो क्वालिफाइंग नेचर का मतलब मैंने आपको समझाया क्या होता है। 2017 पीएससी प्री से ऐसा लागू है। 2017 से पहले क्या होता था, दोनों के नंबर को जोड़कर बनता था मेरिट, मतलब पहले वाले छात्र के 220 हो गए, इसके 190 हो गए, इसके हो गए कितने, तो इसके हो गए कितने 230, जिसके सबसे कम है उसी के सबसे अधिक हो जाते 2017 से पहले। मैथ्स वालों को एक तरफा फायदा मिलता था, वो एग्जैक्ट यही काम करते थे, पेपर वन में 70-80 नंबर और पेपर टू में 140, 150, 160 और सीजीपीएससी प्री निकाल लेते थे, लेकिन अब पिछड़ जाएंगे वो। इसके अलावा मैंने आपको समझाया कि जो कट ऑफ बनता है वो पेपर नंबर वन से बनता है। जो कट ऑफ मैं लिख रहा हूं लगभग कट ऑफ है ये, इनका मतलब समझा रहा था आपको मैं। वस्तुनिष्ठ प्रकार का पेपर होगा ये। वस्तुनिष्ठ प्रकार का पेपर का मतलब प्रश्न के साथ चार ऑप्शंस होंगे, आपको ओएमआर सीट मिलेगा, इसमें आपको आंसर टिक करना है। ये जो चार ऑप्शन वाला खेल है ये 2018 पीएससी से चल रहा है, इससे पहले तक पांच ऑप्शंस पूछे जाते थे। तो यहां तक केवल मैं स्ट्रक्चर की बात कर रहा था कि पेपर सेकंड का स्ट्रक्चर क्या है।
पिछले तीन साल में कट ऑफ जो आपने देखा कि बहुत दब गया है कट ऑफ सर, 102, 103 के आसपास गया, 70 72 के आसपास, 90 के आसपास। इसका कारण एक C-SAT का पेपर भी रहा है। C-SAT का पेपर बहुत लेंदी आया है पिछले तीन साल में, बहुत टफ आया है। जो मैथ्स बैकग्राउंड वाले हैं, जो इंजीनियरिंग किए हुए बच्चे हैं, वो C-SAT में फेल हो गए हैं। बहुत सारे बच्चे C-SAT में फेल हो गए हैं। ओबीसी वाले छियालीस नंबर नहीं ला पा रहे हैं, जनरल वाले छियासठ नंबर नहीं ला पा रहे हैं। बहुत सारे बच्चे मेरे को ऐसे मिले जिनके जीएस के नंबर बहुत अच्छे हैं पिछले दो सालों में, लेकिन C-SAT को क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। इसका कारण है इसको हल्के में लेना कि ये तो बन जाएगा, लेकिन पिछले तीन साल में बहुत टफ दे दिया है ये। उससे पहले देखेंगे तो जीएस का पेपर आसान टफ दोनों रहता था, लेकिन C-SAT का तो आसान ही रहता था। सत्रह का देख लो, अठारह का देख लो, उन्नीस का देख लो, C-SAT का पेपर आसान रहता था। कट ऑफ भी देख सकते हैं बढ़ा है इन दो वर्षों में तो बहुत, लेकिन पिछले तीन वर्षों में कट ऑफ कम जाने का कारण एक कारण C-SAT का पेपर भी रहा है। जीएस का तो टफ आया ही था, C-SAT का भी टफ आया था। चलिए अब देखते हैं इसके सिलेबस को कैसे पढ़ना है, उसके बारे में बात करेंगे फिर। तो बात करते हैं C-SAT में आपको कवर क्या-क्या करना है। तो C-SAT पेपर नंबर सेकंड क्या-क्या कवर करना है। तो सबसे पहले इसमें जो आपको कवर करना है ये होगा गणित। सबसे पहले जो आप कवर करेंगे ये क्या होगा, गणित। और जो गणित होगा ये दसवीं स्तर तक का होगा। गणित जो होगा ये दसवीं स्तर तक का होगा। दसवीं स्तर बोलने का मतलब टेंथ लेवल तक का मैथ्स होगा, दसवीं स्तर तक का मैथ्स होगा ये। दसवीं स्तर बोलने का मतलब क्लास वन से लेके क्लास टेन तक का पूरा मैथ्स कवर करना है आपको। क्लास वन से लेके क्लास टेन तक का पूरा मैथ्स कवर करना है। कुछ कुछ सेक्शन आपको C-SAT में दिखाई नहीं देगा, लगभग पूरा मैथ्स कवर करना है। जो भी आपने पढ़ा है, जैसे बात करूँ मैं नंबर सिस्टम, संख्या पद्धति की, बात करूँ मैं एलसीएम एचसीएफ, लघुत्तम समापवर्त्य और महत्तम समापवर्तक की, एवरेज मतलब औसत, परसेंटेज प्रॉफिट लॉस मतलब प्रतिशत लाभ हानि, टाइम एंड डिस्टेंस समय और दूरी बोलते हैं, ट्रेन रेलगाड़ी, बोट एंड स्ट्रीम नाव धारा, अनुपात समानुपात रेशियो प्रोपोर्शन बोलते हैं, मिश्रण मतलब एलिगेशन, साझा मतलब आपका पार्टनरशिप हो गया, समझ पा रहे हैं, वर्गमूल घनमूल स्क्वायर रूट क्यूब रूट बोलते हैं इसको, घातांक करनी, इंडाइसेस और सर्ड्स, सिंप्लीफिकेशन, सारे चैप्टर्स कवर करने हैं। साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट बोलते हैं इसको, परमुटेशन कॉम्बिनेशन मतलब क्रमचय संचय, और प्रायिकता प्रोबेबिलिटी। ये जितने भी चैप्टर्स मैं बोल रहा हूँ, टाइम एंड वर्क, समय और कार्य, पाइप और टंकी, जितने भी चैप्टर्स आपने लगभग पढ़े हैं, टू डी थ्री डी, रेखा और कोण, रेखा और कोण मतलब लाइन एंड एंगल्स, क्षेत्रफल, आयतन जिसको मेंसुरेशन भी बोलते हैं आप, एरिया एंड वॉल्यूम, कुछ थ्योरम्स भी आपको पढ़ने हैं ज्योमेट्री के। इतना सारा कवर करना है पूरा चैप्टर आपको। कहने का मतलब क्लास वन से लेके क्लास टेंथ तक का जो भी मैथ्स आपने पढ़ा है, लगभग पूरा का पूरा मैथ्स आपको यहाँ पर कवर करना पड़ेगा। ट्रिग्नोमेट्री छोड़ दीजिए, त्रिकोणमिति को छोड़ दीजिए, त्रिकोणमिति नहीं पूछता है, त्रिकोणमिति को छोड़ दीजिए, लगभग पूरा का पूरा मैथ्स आपको यहाँ पे कवर करना पड़ेगा। लेवल जो रहेगा वो थोड़ा सा टफ रहेगा, ऐसा नहीं कि बच्चों जैसा प्रश्न आएगा, कुछ अलग टॉपिक्स भी ऐड होंगे, कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के हिसाब से कुछ अलग टॉपिक्स भी ऐड होंगे। लेवल जो रहेगा थोड़ा सा टफ भी रहेगा लेवल, ऐसा नहीं कि क्लास वन क्लास टू के जैसा लेवल रहेगा, लेवल थोड़ा टफ भी रहेगा। तो गणित जो पूछा जाएगा ये दसवीं स्तर तक का पूछा जाएगा, मतलब क्लास एक से लेके क्लास दस तक का गणित आपको कवर करना है। इसी में एक और टॉपिक को कवर कर रहा हूं मैं, आंकड़ों की व्याख्या। आंकड़ों की व्याख्या, आंकड़ों की व्याख्या बोलने का मतलब होता है डीआई, डेटा इंटरप्रिटेशन, डीआई। सुना होगा आपने, इसमें चार टॉपिक कवर करने होते हैं जो कि पीएससी में पूछे जाते हैं। एक होता है पाई चार्ट, वृत्त चित्र बोलते हैं इसको। दूसरा होता है लेखा चित्र, लाइन ग्राफ बोलते हैं। तीसरा होता है दंड आलेख, दंड आलेख, इसको बार ग्राफ बोलते हैं। और चौथा होता है सारणियन, सारणियन को बोलते हैं टेबुलेशन। ये चार टॉपिक आपको डीआई में कवर करने हैं, पाई चार्ट, लेखा चित्र, दंड आलेख और सारणियन, ये चार टॉपिक आपको डीआई में कवर करने होंगे। ये सुना होगा आपने, ये देखिए डेटा को रिप्रेजेंट करने का तरीका, सर्कल के सेक्टर कट करके डेटा को रिप्रेजेंट किया जा सकता है। लेखा चित्र मतलब एक्स और वाई एक्सिस पे लाइन ग्राफ बनाकर आप डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं। दंडालेख एक्स और वाई एक्सिस पे बार ग्राफ बनाकर इस प्रकार के दंडालेख बनाकर डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं। सारणियन टेबुलेशन के फॉर्मेट में डेटा को रिप्रेजेंट किया जाता है, टेबुलेशन के फॉर्मेट में, ये देखिए ये टेबल के फॉर्मेट में डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं। तो डेटा को रिप्रेजेंट करने का अलग-अलग तरीका होता है। अब कैसे पीएससी ने अपने पेपर को लेंदी किया तो इस बात को समझो। जैसे बात करूं मैं 2017 पीएससी प्री की, तो 2017 पीएससी प्री में डीआई से ही 19 प्रश्न पूछे गए थे। पहले क्या करता था, एक पाई चार्ट दिया और उस पर आधारित पांच प्रश्न पूछ लिया, एक बार ग्राफ दिया पांच प्रश्न पूछ लिया, एक टेबुलेशन दिया पांच प्रश्न पूछ लिया। तो ऐसे करके 15 से 20 प्रश्न आपके डीआई के ही हो जाते थे। ऐसे करके 15 से 20 प्रश्न आपके डीआई के हो जाते थे। लेकिन अब क्या कर रहा है, तो अब एक पाई चार्ट देगा और एक ही प्रश्न पूछेगा, एक बार ग्राफ देगा और एक ही प्रश्न पूछेगा।
तो इससे पेपर लेंदी हो गया। अब लेंदी कैसे हो गया? आपने एक पाई चार्ट को पूरा पढ़ा, समझा, फटाफट पाँच प्रश्न आपने उसके लगा दिए। अब उसी पाई चार्ट को पढ़ने में, समझने में समय आपने उतना ही दिया, लेकिन प्रश्न कितना करना है? एक ही सॉल्व करना है। समय उतना ही देना पड़ा, लेकिन प्रश्न एक करना है। पहले आपने समय दिया, पढ़ा, पूरा समझा और पाँच प्रश्न फटाफट लगा दिया आपने। लेकिन अब उसी पाई चार्ट को पढ़ने में, समझने में समय उतना ही लगा, लेकिन प्रश्न कितना करना है? एक। तो इससे पेपर क्या हो रहा है? लेंदी हो रहा है। पाई चार्ट और दंड आलेख दोनों को मिलाकर एक प्रश्न पूछ रहा है। पाई चार्ट और सारणियन दोनों को मिलाकर एक प्रश्न पूछ रहा है, तो पेपर लेंदी हो जा रहा है। तो ये पहला सेक्शन जो है, यह है गणित और आंकड़ों की व्याख्या, डीआई। यहाँ से लगभग आपको 30 से 35 प्रश्न देखने को मिलेंगे, लगभग 30 से 35 प्रश्न, दो चार ऊपर नीचे हो सकते हैं। 30 से 35 प्रश्न लगभग आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे। मैथ्स के लगभग आपको 25 चैप्टर कवर करने हैं, लगभग 25 चैप्टर। जिन चैप्टर्स की मैं बात कर रहा था, number system, LCM, HCF, average, profit loss, percentage, इन चैप्टर्स की जो मैं बात कर रहा था, तो लगभग 25 चैप्टर मैथ्स में कवर करने हैं, प्लस ये डीआई। इतना कवर करेंगे 30 से 35 प्रश्नों के लिए आप। इसके बाद मैं आता हूँ सेकंड भाग में। सेकंड जो भाग है इसका, यह है सामान्य मानसिक योग्यता। सामान्य मानसिक योग्यता, इसको बोलते हैं जनरल मेंटल एबिलिटी। इसको बोलते हैं आप जनरल मेंटल एबिलिटी। इसी को आप क्या बोल देते हैं बोलचाल की भाषा में? तो बोलचाल की भाषा में इसी को आप क्या बोल देते हैं? रीजनिंग। बोलचाल की भाषा में इसी को आप रीजनिंग बोल देते हैं। अब रीजनिंग क्या है? तो रीजनिंग कुछ नहीं है, आपको अपने दिमाग का प्रयोग करना है। आपको अपने दिमाग का प्रयोग करना है और प्रश्नों के उत्तर देने हैं। दिमाग लगाइए, प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये थोड़ा सा नया लगेगा क्योंकि नाइन्थ में, टेंथ में ये सब आपने पढ़ा नहीं है। तो आपको अपने दिमाग का प्रयोग करना है, दिमाग यूज करना है। और अभी जो रीजनिंग पूछ रहा है उसको बैंकिंग का जो एग्जाम होता है, बैंकिंग के लिए जो आप तैयारी करते हैं, जैसे बैंक पीओ का एग्जाम हो गया, जो एसबीआई का लेता है, SBI PO, SBI clerk, IBPS जो एग्जाम लेता है पीओ का, क्लर्क का, आरआरबी जो एग्जाम लेता है, समझ आ रहा है, जो बैंक के एग्जाम होते हैं पीओ के लिए, क्लर्क के लिए और भी पदों के लिए एग्जाम होते हैं, उन्हीं के रीजनिंग को पूरा पूरा कॉपी किया जा रहा है सीजीपीएससी के एग्जाम में। क्वेश्चंस के लेवल थोड़े से टफ हैं। कहने का मतलब जो चैप्टर्स अगर मैं बात करूँ दो तीन चैप्टर्स की, जैसे आप पढ़ेंगे पहली परीक्षण, पजल टेस्ट बोलते हैं, इसमें एक पहेली आपको दिया रहता है, एक पूरा पजल दिया रहता है। अब ये बॉक्स पजल हो सकता है, बॉक्स के ऊपर बॉक्स अरेंज करने होते हैं, कुछ जानकारियाँ आपको दी होती हैं, कुछ आपको खुद का दिमाग लगा के सोचनी पड़ती है। फ्लोर पजल होता है, तो ये पजल बड़े बड़े आ रहे हैं, मतलब एक पूरा पेज में एक पजल लिखा होता है और इससे करने कितने प्रश्न हैं, दो प्रश्न। और ये पजल भी टफ है, पहले तो पजल को पढ़ना ही बहुत बड़ा टास्क है, फिर दो ही प्रश्न करने हैं बस।
बैठक व्यवस्था का जो प्रश्न आ रहा है, सिटिंग अरेंजमेंट, रीजनिंग का ही चैप्टर है। अब बैठक व्यवस्था में आठ लोगों को बैठाना तो है, ये बड़ा टास्क है। उसके साथ इनका प्रोफेशन भी ऐड कर दिया है कि कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई सीए है। इससे होगा क्या, वेरिएबल बढ़ेंगे। पहले तो बैठाने का ही लफड़ा था आठ लोग को, अब प्रोफेशन भी बताना पड़ेगा कौन क्या है, तो वेरिएबल बढ़ेंगे तो प्रश्न टफ होता जाएगा। न्याय निगमन का एक चैप्टर होता है, न्याय निगमन, सिलोजिज्म बोलते हैं इसको। अब न्याय निगमन में आपने देखा होगा कथन और निष्कर्ष के रूप में प्रश्न दिए होते हैं। कुछ कुत्ते बिल्ली हैं, कुछ बिल्ली शेर हैं, सभी शेर चूहे हैं। इसको एकदम एडवांस लेवल पे पूछ रहा है, मतलब ऐसे ऐसे कथन आपको देखने को मिलेंगे जो आपको जनरल जो बुक्स फॉलो करते आए हैं बच्चे पीएससी के लिए रीजनिंग का, उसमें मिलेगा ही नहीं आपको। केवल कुछ ए बी हैं, केवल ए बी हैं, निष्कर्ष में सभी ए के बी होने की संभावना है, कुछ ए के बी होने की संभावना नहीं है, ऐसे निष्कर्ष आ रहे हैं। तो ये तीनों ही चैप्टर जो है ये बैंकिंग लेवल में बहुत अच्छी तरीके से पूछे जाते हैं, डीपली पूछे जाते हैं, क्योंकि बैंकिंग का रीजनिंग देखेंगे तो बैंकिंग का जो रीजनिंग होता है इन्हीं चैप्टर पे बेस्ड होता है। पहली परीक्षण, बैठक व्यवस्था, न्याय निगमन, इसके अलावा कोडिंग डिकोडिंग करके होता है एक chapter. Coding decoding, coding decoding का मतलब होता है सांकेतिक भाषा, श्रेणी, ये कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं जिसपे बैंकिंग का पूरा का पूरा पेपर टिका होता है। इन चैप्टर्स के क्वेश्चंस को पूरे पूरे बैंकिंग लेवल के ही पूछे जा रहे हैं। और भी चैप्टर्स हैं, घड़ी है, कैलेंडर है, पासा है, वेन डायग्राम है, दिशा ज्ञान परीक्षण है, रैंकिंग है, रक्त संबंध है, बहुत सारे चैप्टर्स हैं। लगभग 20 से 25 चैप्टर आपको यहां पे भी कवर करने हैं। तो लेवल थोड़ा सा टफ कर दिया है पीएससी पिछले तीन साल में। लगभग 30 प्रश्न आपको यहां से देखने को मिलेंगे, लगभग 30 से 32 प्रश्न मान लीजिए आपको यहां से देखने को मिलते हैं। यह है भाग दो इसका। इसके बाद अगला जो है यह है निर्णय निर्माण तथा समस्या का समाधान। निर्णय निर्माण तथा समस्या का समाधान, समस्या का समाधान, निर्णय निर्माण तथा समस्या का समाधान, इसको बोलते हैं डीएमपीएस, मतलब decision making and problem solving, इसको बोलते हैं आप decision making and problem solving. अब मैं एक बात समझा रहा हूं आपको कि एग्जाम निकालने के लिए, C-SAT का एग्जाम निकालने के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है ये, एकदम प्रैक्टिकली बोल रहा हूं आपको मैं। एग्जाम निकालने के लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि यहां से प्रश्न एक से दो ही पूछेगा और उसमें भी आप ऑप्शन एलिमिनेट करके प्रश्न को बना लेते हैं। लेकिन जब आप पदों पर जाएंगे, डिप्टी कलेक्टर बनेंगे, डीएसपी बनेंगे, बड़े-बड़े पदों को आप संभालेंगे, तो आपको डिसीजन मेकिंग पावर मिलेगी। डिसीजन मेकिंग पावर, वहां पे आपको डिसीजन लेना है, डिसीजन मेकिंग पावर मिलेगी आपको वहां पे। तो यही सब काम करना है आपको। इसके अलावा जब आप इंटरव्यू देंगे।
तो इंटरव्यू का 50 परसेंट जो हिस्सा है वो डीएमपीएस पे ही चलता है। डिसीजन मेकिंग आपका जो थिंकिंग है, कैसे डिसीजन लूंगा अगर मैं डिप्टी कलेक्टर बन गया और ये घटना घटित हो गई, जैसे पूछे भी जा रहे हैं, चक्का जाम हो गया और आप एसडीएम है तो आप क्या कदम उठाएंगे, कैसे कंट्रोल करेंगे, तो डिसीजन मेकिंग के प्रश्न है ये। प्रश्न पूछेगा जैसे आप किसी जिले के डीएम हैं, उस जिले के कुछ हिस्सों में बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई है तो आप क्या करेंगे, आपके अधीनस्थ कोई अधिकारी घूस लेता हुआ पकड़ा गया तो आप क्या करेंगे। तो इस प्रकार के प्रश्न पीएससी के इंटरव्यू में बनते हैं। समझ आ रहा है? अभी पूछे जा रहे हैं प्रश्न इस प्रकार के, चक्का जाम हुआ तो आप क्या कदम उठाएंगे, घूस लेता हुआ कोई पकड़ा गया आपके अधीनस्थ तो क्या कदम उठाएंगे आप। तो एग्जाम निकालने के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इंटरव्यू का 50 परसेंट हिस्सा इसी पे चलता है। इसके अलावा जब पदों पर जाएंगे तो यही काम करना है। तो आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, पढ़ेंगे इसको तो आपको थोड़ा सा समझ में आएगा कि समस्या कैसी है, उसके हिसाब से आपको समाधान करना है उसका। जैसे आपके जिले के कुछ हिस्सों में बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई है, तत्काल आप क्या करेंगे, राहत फोर्सेस भेजेंगे, लोगों को शिफ्ट करेंगे इधर से उधर, इस प्रकार का कार्यवाही करेंगे आप। जबकि घूस लेता हुआ कोई पकड़ा गया है तो आप एक मीटिंग बैठा के कार्यवाही करेंगे, एक समिति बैठा के आप उसको जांच के आदेश देंगे और जो विधि के अनुसार कार्यवाही होगी वो कार्यवाही करेंगे आप। लेकिन बाढ़ वाले केस में आपको तुरंत एक्शन लेने की आवश्यकता है, लेट नहीं कर सकते आप वहां पे। ऐसे आपको सोचना पड़ेगा डिसीजन मेकिंग के क्वेश्चंस में। आप किसी स्कूल के निरीक्षण में पहुंचे हैं और आप वहां पे देखें कि मध्यान्ह भोजन की जो योजना है वो सही तरीके से लागू नहीं हो पाई है, लोगों को अच्छा भोजन नहीं मिल पा रहा है, मतलब जो बच्चे हैं उनको अच्छा भोजन नहीं मिल पा रहा है, इसमें लापरवाही बरती जा रही है, आप क्या कदम उठाएंगे वहां पे। इस प्रकार के प्रश्न आपको डिसीजन मेकिंग में मिलते हैं। तो एक से दो ही प्रश्न पूछता है, तो मैं वापस से बोल रहा, C-SAT का एग्जाम निकालने के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, C-SAT का एग्जाम निकालने के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि एक से दो प्रश्न आएगा, उसमें भी ऑप्शन को एलिमिनेट करके आप लगभग सही उत्तर तक पहुंच जाते हैं। लेकिन पोस्ट में जाने के बाद और इंटरव्यू में बहुत काम आता है, बहुत काम आएगा। इसके बाद अगला जो सेक्शन है, ये सेक्शन आता है संचार तथा पारस्परिक कौशल। संचार तथा पारस्परिक कौशल, संचार तथा पारस्परिक कौशल, इसको बोलते हैं कम्युनिकेशन एंड इंटरपर्सनल स्किल। इसको बोलते हैं आप कम्युनिकेशन एंड इंटरपर्सनल स्किल, संचार और पारस्परिक कौशल। तो संचार और पारस्परिक कौशल भी एग्जाम निकालने के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, एक से दो ही प्रश्न पूछता है। पहले चार पांच प्रश्न पूछ रहा था, लेकिन पिछले चार पांच वर्षों में एक भी प्रश्न नहीं आता इसका। कभी कभार आया तो एक से दो प्रश्न आ जाता है, एक से दो प्रश्न। लेकिन आप देखेंगे तो आपके रियल लाइफ में तो संचार का बहुत बड़ा योगदान है।
संचार ही तो सब कुछ है। प्राइवेट जॉब में हो चाहे आप सरकारी नौकरी में हो, संचार ही तो आपके साथ है। अगर आपकी बातें आपके अधीनस्थ अधिकारी तक पहुंच पा रही है, आपके ऊपर के अधिकारी तक पहुंच पा रही है, तो आप उस पद में रहने लायक हैं। आप अपने ऊपर के अधिकारियों की बातों को सुन पा रहे हैं, अपनी बातों को अपने अधीनस्थ अधिकारियों तक या अपने ऊपर के अधिकारियों तक पहुंचा पा रहे हैं, मतलब आपका संचार कहीं ना कहीं ठीक है। आपका व्यवहार कैसा है, अगर मेरी बातें आप तक पहुंच पा रही है मतलब मेरा संचार कहीं ना कहीं ठीक है। मैं बोल कैसे रहा हूं, मैं खड़ा कैसे हूं, ये सब क्या है, संचार का हिस्सा है। इंटरव्यू जब होगा तो आप जब इंटरव्यू में उस गेट से जो बोर्ड बैठा है उसके सामने तक पहुंचेंगे तो ये संचार का ही तो हिस्सा है पूरा। आप कैसे गेट खोले हैं, कैसे इंटर किए हैं, कैसे बैठे हैं, कैसे बोल रहे हैं, सब संचार का हिस्सा है ये। तो संचार तो अच्छा होना ही चाहिए। पारस्परिक कौशल भी होना चाहिए आप में। आपका जो पद है ये जनता की सेवा के लिए बना है। ये जो पदों का सृजन किया गया है, डिप्टी कलेक्टर हो गया, आपका डीसी हो गया, मतलब डिप्टी कलेक्टर का पद हो गया, एसडीएम का पद आपको मिलेगा। इसके बाद आप मान लीजिए आप यूपीएससी का एग्जाम फाइट करते हैं, कलेक्टर का एग्जाम निकालते हैं, एसपी बनते हैं, तो ये जो पदों का सृजन है जनता की सेवा के लिए भी बनाया गया है। ये आपको जनता की सेवा करना है, जनता का ध्यान देना है, तो आप में पारस्परिक कौशल भी होना चाहिए जिससे आप उस क्षेत्र का, उस क्षेत्र की जनता का उत्थान कर सकें, विकास कर सकें, आप योजनाओं को लागू करा सके, कुछ नई चीजें वहां पे चला सके। जैसे छत्तीसगढ़ में ही बहुत सारे आईएएस अधिकारियों ने अच्छे-अच्छे काम किए, अच्छे-अच्छे प्रोजेक्ट लाए हैं, उनको चलाया है, तो वो पारस्परिक कौशल आप में होना चाहिए। डिमांड करता है पीएससी उसको कि आप में वो पारस्परिक कौशल हो जिससे आप उस क्षेत्र का, उस क्षेत्र की जनता का उत्थान कर सकें। एग्जाम निकालने के लिए लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है ये, ये सब चीज आपके में होनी चाहिए। अगला है अपठित गद्यांश। अपठित गद्यांश इसको बोलते हैं रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन या अनसीन पैसेज बोल देते हैं इसको। एग्जाम निकालने के लिए भी इंपॉर्टेंट नहीं है, पिछले चार पांच वर्षों में पूछा ही नहीं इसको। पूछेगा तो कैसे पूछता है, एक पैसेज दिया होता है, उस पैसेज पे आधारित आपको तीन से चार प्रश्नों के उत्तर देने हैं। एक पैसेज दिया रहेगा, उस पैसेज पे आधारित तीन से चार प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। लेकिन पिछले चार पांच वर्षों में अपठित गद्यांश आपको देखने को मिला ही नहीं है। जबकि यूपीएससी का एग्जाम देखेंगे तो 15 से 20 प्रश्न आपको अनसीन पैसेज के मिल जाएंगे। यूपीएससी का अगर प्री का एग्जाम देखेंगे तो इसमें C-SAT में कुल 80 प्रश्न पूछे जाते हैं, ढाई ढाई नंबर का प्रत्येक प्रश्न होता है। मतलब अगर देखा जाए तो 80 प्रश्नों में से 15 से 20 प्रश्न केवल अपठित गद्यांश के बनते हैं।
इसका कारण क्या है समझो, अपठित गद्यांश करता क्या है? अपठित गद्यांश आपकी एकाग्रता को बढ़ाता है, कंसंट्रेशन लेवल को बढ़ाता है। क्योंकि अपठित गद्यांश का मतलब क्या हुआ, आपको एक गद्यांश दिया जाएगा, आप उसको पढ़ेंगे, उसको पढ़ के उसके भाव को समझेंगे, उसमें जो रिजल्ट निकलेगा वो रिजल्ट निकालेंगे। उसके भाव को समझने का मतलब उसमें क्या बातें छिपी हुई हैं, उसको समझने के लिए पहले तो उसको एकाग्रता के साथ पढ़ना पड़ेगा। तो जब मैं एग्जाम में अपठित गद्यांश की संख्या बढ़ाऊंगा तो आप कहीं ना कहीं उनको पढ़ने की आदत डालेंगे, मतलब आपके में एकाग्रता में वृद्धि हो रही है। और जब आप बनेंगे डिप्टी कलेक्टर तो आपको बड़ी-बड़ी फाइल्स पढ़नी है, उन फाइल्स को पढ़ के आपको एक रिजल्ट पे पहुंचना है, उसमें जो मैसेज छिपा होगा वो मैसेज निकालना है। तो आपके में एकाग्रता होनी चाहिए, तभी तो आप इन फाइल्स को पढ़ पाएंगे। तो अनसीन पैसेज वही काम कराता है, वही काम कराता है ये। तो आपकी एकाग्रता में वृद्धि करता है, जिससे आपको चीजों को पढ़ने में ज्यादा भटकाव की स्थिति पैदा ना हो, आप एकाग्रता के साथ उसको पढ़ पाएं। लेकिन सीजीपीएससी का C-SAT निकालने में इन तीनों का ही वेटेज बिल्कुल नहीं के बराबर है। लास्ट जो सेक्शन है C-SAT में वो है भाषा का सेक्शन। भाषा, भाषा में हिंदी भाषा आएगा और छत्तीसगढ़ी भाषा, हिंदी भाषा और छत्तीसगढ़ी भाषा। हिंदी भाषा मतलब पूरा का पूरा हिंदी व्याकरण आपको कवर करना है। हिंदी में स्वर, व्यंजन, क्रिया, विशेषण, संज्ञा, सर्वनाम, उपसर्ग, प्रत्यय, तत्सम, तद्भव, पर्यायवाची, विलोम, संधि, समास, अनेकार्थिक, एकार्थी, समझ पा रहे हैं, मुहावरे, कहावतें, सब कुछ हिंदी व्याकरण और छत्तीसगढ़ी व्याकरण कवर करना है। पिछले पांच वर्षों में ऐसा देखा गया है, इसका जो वेटेज रहा है ये 30 से 35 प्रश्नों का रहा है। तो C-SAT निकालने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा भी निकाल लगा रहा है। भाषा में हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। पिछले पांच सालों में, चार से पांच सालों में इसका वेटेज देखेंगे तो 30 से 35 प्रश्नों का रहा है, 30 से 35 प्रश्नों का। तो ये एक ब्रीफ स्टडी मैंने आपको बताया है, ब्रीफ नॉलेज मैंने आपको दिया है C-SAT के बारे में कि C-SAT का अगर देखेंगे तो C-SAT में आपको क्या-क्या मोटे-मोटे तौर पे कवर करना होगा। तो मोटे-मोटे तौर पे C-SAT में आपको क्या-क्या कवर करना होगा देख सकते हैं आप, क्या-क्या चीजें आपको कवर करनी है एग्जाम निकालने के लिए। अच्छा, इसी को मैथ्स और रीजनिंग का पेपर बोल देते हैं। मैथ्स और रीजनिंग का पेपर बोलने के पीछे का कारण क्या है, आपको लगभग पैंसठ प्रश्न मिलेंगे मैथ्स और रीजनिंग के, लगभग पैंसठ प्रश्न आपको मैथ्स और रीजनिंग के मिलेंगे। एक दो प्रश्न यहां से, एक दो प्रश्न यहां से पूछ लेता है, वो भी हर साल का गारंटी नहीं है। तो 2018 से लेके अभी तक का देखेंगे 2022 तक का, तो भाषा के प्रश्न 30 से 35 प्रश्न दिखाई देंगे आपको, 30 से 35 प्रश्न। पहले कभी-कभी आप देखेंगे तो मैथ्स और रीजनिंग के बयासी तिरासी प्रश्न तक पूछे गए थे, लेकिन पिछले चार पांच साल का, छह साल का आप देखेंगे जो हाल चाल रहा है, तो हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रश्नों की जो वेटेज है इनका वो बढ़ा है, 30 से 35 प्रश्नों का वेटेज रहा है ये। तो ये C-SAT का पेपर है। तो मोटे-मोटे तौर पे अगर आपको C-SAT क्वालिफाई करना है तो मैथ्स, रीजनिंग और लैंग्वेज पे पकड़ बनानी होगी। पहले तो आपका प्रायोरिटी होना चाहिए एग्जाम निकले, एग्जाम के बाद पोस्ट में जाने के बाद ये सब चीजें काम आएंगी, ये सब चीजें वहीं समझ लेंगे। प्रायोरिटी क्या है आपका? प्रायोरिटी है पहले एग्जाम निकले, तो एग्जाम निकलेगा उसके बाद ये सब चीजें देखेंगे, कैसे डिसीजन मेकिंग वाला काम करना है, कैसे फाइल्स को पढ़ना है, एकदम प्रैक्टिकली बात कर रहा हूं। तो आपको मैथ्स कवर करना पड़ेगा, रीजनिंग कवर करना पड़ेगा, लैंग्वेज कवर करना पड़ेगा। एकदम हल्के में नहीं लेंगे कि छियासठ नंबर लाना है आसानी से आ जाएगा, आसानी से नहीं आ रहे हैं। अच्छे अच्छे बच्चे मैथ्स में फेल हो जा रहे हैं, C-SAT में फेल हो जा रहे हैं। छियालीस नंबर लाना है आसानी से आ जाएगा, नहीं आ पाता है। हिंदी और छत्तीसगढ़ी में भी कुछ फिक्स नहीं है, कभी हिंदी ज्यादा कभी छत्तीसगढ़ी ज्यादा, कुछ फिक्स नहीं है। कभी हिंदी का ज्यादा आ जाता है, कभी छत्तीसगढ़ी का ज्यादा आ जाता है, तो फिक्स वहां पे भी नहीं है। और छत्तीसगढ़ी ज्यादा पूछता है तो बच्चों को और भी प्रॉब्लम होती है। छत्तीसगढ़ी अगर ज्यादा पूछता है तो बच्चों को और समस्या आती है। समस्या क्यों आती है? क्योंकि छत्तीसगढ़ी बच्चों से बन नहीं पाता अच्छी से, तो छत्तीसगढ़ी जब पूछता है तो बच्चों को और भी समस्या बढ़ जाती है। केवल लैंग्वेज के दम पे या केवल मैथ्स और रीजनिंग के दम पे आप C-SAT को नहीं निकाल सकते। मैथ्स रीजनिंग के साथ लैंग्वेज को या लैंग्वेज के साथ मैथ्स और रीजनिंग को पढ़ना पड़ेगा आपको, तब आपका C-SAT निकलेगा। प्रश्न बहुत टफ पूछे जा रहे हैं, ट्रिक और शॉर्टकट से जितना हो बचें आप। अगर आपको सीजीपीएससी निकालना है तो ट्रिक और शॉर्टकट से जितना हो आप बचें, तब आपका निकलेगा सीजीपीएससी का एग्जाम। एक एक पेज के प्रश्नों में क्या ट्रिक और क्या शॉर्टकट लगाएंगे आप, एक एक पेज के प्रश्न आते हैं, अब इसमें क्या ट्रिक लगाएंगे आप, क्या शॉर्टकट लगाएंगे आप इसमें। तो आपको बेसिक कंसेप्ट सीखने होंगे, बेसिक कंसेप्ट, बेसिक कंसेप्ट सीखेंगे तब जाके आपका बनेगा C-SAT का पेपर, मैथ्स और रीजनिंग का पेपर। बेसिक कंसेप्ट, बेसिक सीखना है, सीक्वेंस में पढ़ना है। प्रतिशत पढ़ेंगे तो लाभ हानि पढ़िए, क्योंकि प्रतिशत से ही पूरा पूरा लाभ हानि बनता है। प्रतिशत पढ़ेंगे तब एसआई और सीआई आपको समझ में आएगा, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज। सीक्वेंस फॉलो करना है, बेसिक कंसेप्ट को ध्यान देना है। बेसिक सीख गए तो मैथ्स और रीजनिंग में दिक्कत नहीं आएगी। रीजनिंग में फिर भी आप पढ़िए तरीके, शॉर्टकट वगैरह पढ़िए, रीजनिंग में मिलेंगे। रीजनिंग में तो शॉर्टकट बहुत सारे चैप्टर्स में मिलते हैं आपको, एक तरीका बैठाना पड़ता है रीजनिंग में। रीजनिंग भी लगता आसान है लेकिन रहा नहीं आसान अब ये। रीजनिंग और मैथ्स में मैथ्स तो बन भी जाता है, रीजनिंग नहीं बनता है तो फिर नहीं बनता है वो, उसमें समय कितना भी दे दो नहीं बनता है फिर वो। और मैथ्स कहीं ना कहीं पढ़े तो लगा ही लेंगे, लेकिन रीजनिंग का विषय थोड़ा सा ऐसा है जो समस्या ज्यादा पैदा करता है।
तो ये आपका C-SAT का मैं आपको समझा रहा था क्या स्ट्रक्चर है, क्या सिलेबस है। तो आज के इस लेक्चर में मैं इतना ही बता रहा हूं आपको, ये पार्ट वन है, ऐसे और बहुत सारे वीडियोस आएंगे आपके सामने। ये तो पार्ट वन है, ऐसे करते हुए पार्ट टू पार्ट थ्री चलेगा, पूरा का पूरा रणनीति कवर करेंगे मैथ्स और रीजनिंग को लेकर। अगले वीडियो में मेंस पे बात करूंगा मैं, फिर दोनों को मिलाकर कैसे पढ़ना है, कौन सी बुक प्रेफर करनी है, ये सारी बातों पर वीडियो में चर्चा होते रहेगी। तो धीरे धीरे करके पूरे मैथ्स और रीजनिंग के रणनीति को समझाऊंगा, फिर लिंक करूंगा मैं एसएससी बैंकिंग रेलवे से इसको। एसएससी बैंकिंग रेलवे में क्या काम आएगा, ये काम आएगा कि नहीं आएगा, व्यापम में ये काम आएगा कि नहीं आएगा, तो इसको लिंक करूंगा मैं अगले वीडियो में। तो अगले वीडियो में बात करेंगे मेंस पे पहले और व्यापम पे। बुक्स बताऊंगा आपको, पढ़ने का तरीका समझाऊंगा। फिर एक वीडियो ऐसा आएगा जिसमें मैं लिंक करूंगा एसएससी रेलवे बैंकिंग से इसका जो मैथ्स और रीजनिंग है, कि कहीं आप आगे चलकर अगर एसएससी का एग्जाम देते हैं, रेलवे का देते हैं, बैंकिंग का देते हैं, तो कहीं ना कहीं यही मैथ्स और रीजनिंग काम आएगा कि नहीं आएगा, और काम आएगा तो कैसे आएगा, तरीका अलग रहेगा कि सेम रहेगा, सारी बातें आते रहेंगी। तो आज की इस वीडियो में मैं यहीं तक रखता हूं। मैं आपसे इसी के आगे, इसी के जस्ट आगे अगले वीडियो में मिलूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।